दसवी पास लोगों को भारतिय रेलवे में नौकरी करने का खास मौका मिला है। इस अफसर के तहित 5,066 अपरेंटिस पदों पर भरती की जाएगी। रेलवे ने इस भरती का ओफीशियल नोटिफिकेशन जारी करतिया है। इंट्रस्टेड एप्लिकेंट्स के लिए आवेदन की प्रक्रिया शुरू होने वाली है। अगर आप नौकरी की तलाश कर रही हैं तो ये भरती आपके लिए एक अच्छा मौका है। इसमें महिला और पुरुष दोनों भाग ले सकते हैं। इस भरती के लिए आवेदन फॉर्म 23 सितमबर सोमवार से शुरू होंगे। इसके बाद आवेदन करने की अंतिम्तिती 22 अक्टूबर मंगलबार है। अब भ्यारतियों को सलह दी जाती है कि वो समय से पहले रेजिस्टर करते ताकि किसी भी तक्नी की समस्या से बचा जा सके सारी जानकारी ध्यान से भरे क्योंकि एप्लिकेशन में कोई भी गलती आपको सिलेक्ट होने से रोक सकती है। के लिए नियम बनाए हैं जिनके तहित अधिक्तम आयू सीमा में छूट दी जाएगी। इसका मकसद ये है कि समाच के अलग-अलग वर्गों के उमीद्वारों को बराबर मौका मिल सके। पस्चिम मध्यर रेलवे द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार आवेदन शुल्क जेनरल, OBC और EWS काटेगरी के लिए 100 रुपए है और SCST, PWD और महिलाओं के लिए ये रेजिस्ट्रेशन एकदम फ्री है। सबसे पहले एप्लिकेंट्स को रेलवे की ओफीशिल वेबसाइट पर जाना है वहाँ आवेदन फॉर्म सिलेक्ट करें। रेजिस्ट्रेशन फॉर्म में पूछी गई, सभी जानकारी को सही और पूरे तरीके से भरे। अपनी कैटेगरी के अकॉर्डिंग रेजिस्ट्रेशन फी का घुकतान करें। सभी जरूरी डॉक्यूमेंट्स को अप्लोड करना ना भूलें। सारी जानकारी चेक करने के बाद फॉर्म को फाइनल सम्मिट करें। इस भरती में उमीदवारों को दसवी और आईटी आई के मार्क्स पर सिलेक्ट किया जाएगा। इसके बाद आप उमीदवारों की डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन और मेडिकल जाज होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और ऐसी ही जानकारी के लिए देखते रहें।